Hello friends, welcome to my channel TechnicalAswini. आज फ्रेंड हम Amstrad का 43 इंच का एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी अनबॉक्सिंग करेंगे, जिसके के अंदर आपका स्मार्ट टीवी मिल जाता है और आपका एंड्रॉयड का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है, जो आपका 9.0 का एंड्रॉयड इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसकी जो एम आर पी है सिक्सटी सिक्स नाइन हंड्रेड, आगे चल के आपका डिस्कशन करेंगे, आप परचेस करेंगे तो आपको कितना प्राइस पड़ेगा। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे नए नए और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड फाइनल मेरा टीवी अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसी के अंदर आपका बहुत सारा एसेसरीज मिल जाता है। तो आपका सबसे पहले आपका टेबल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका दो ठो प्लास्टिक वाला टेबल माउंटिंग स्टैंड है, जो आपका अलग से परचेस करना नहीं पड़ेगा, इसी पैकेट के अंदर फ्री मिल जाता है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका वॉल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका मेटल वाला वॉल माउंटिंग स्टैंड है, जो आपका इजीली वॉल माउंटिंग कर सकते हैं। जो आपका वॉल माउंटिंग स्टैंड भी अलग से परचेस करना नहीं पड़ेगा। इसी के बाद इसी के अंदर आपका आठ तो स्क्रू मिल जाता है, जो आपका टेबल माउंटिंग और आपका वॉल माउंटिंग में यूज कर सकते हैं, जो आपका मेटल वाला स्क्रू है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका दो ठो बैटरी मिल जाता है, जो आपका रिमोट में डालकर यूज कर सकते हैं, जो आपका अलग से परचेस करना नहीं पड़ेगा, इसी पैकेट के अंदर फ्री मिल जाता है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका मैनुअल कार्ड मिल जाता है, जो आपका 43 इंच का एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी है। इसी के अंदर आपका कैसे ऑपरेटिंग करेंगे, कैसे ब्लूटूथ कनेक्ट करेंगे और कैसे वॉइस कमांड सेटिंग करेंगे, सब इसी के अंदर मेंशन किया हुआ है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका रिमोट मिल जाता है, जो आपका स्मार्ट रिमोट है। इसी के अंदर आपका वॉइस कमांड मिल जाता है। तो आपका आगे चलकर डिस्कशन करेंगे कैसे यूज करेंगे और क्या क्या ऑपरेटिंग सिस्टम इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड इतना ही एक्सेसरीज इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसका जो मॉडल नंबर है A M forty three F S V B four A, जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का लेटेस्ट मॉडल है और आपका टोटल एट्टी वाट का इलेक्ट्रिक कंजप्शन करता है, जो आपका बहुत ही कम इलेक्ट्रिक कंजप्शन इसी के अंदर मिलेगा। और फ्रेंड इसी के नीचे आपका स्पीकर मिल जाता है, जो आपका ट्वेंटी वाट का पावरफुल साउंड सिस्टम इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका अलग से परचेस करना नहीं पड़ेगा। आपका डॉल्बी ऑडियो वाला स्पीकर इसी के अंदर इनबिल्ड मिल जाता है। और फ्रेंड आपका रिमोट की इश्यू आया तो आपका टीवी के अंदर ही आपका बटन मिल जाता है, जो आपका रिमोट के थ्रू से यूज कर सकते हैं, नहीं तो आपका टीवी के बटन के थ्रू से भी आपका ऑन ऑफ कंट्रोल यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड ये जो आपका टीवी है आपका बॉर्डरलेस डिजाइन के साथ मिल जाता है, जो इसी के अंदर आपका फ्रेम नहीं मिलता, तो आपका फ्लैट मॉडल मिल जाएगा और आपका हार्ड पैनल भी इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के अंदर बहुत सारा इनपुट भी मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए देख लेते हैं क्या क्या इनपुट इसी के अंदर मिल जाता है। तो आपका सबसे पहले आपका टू पिन वाला पावर कॉर्ड है, जो आपका अलग से अडाप्टर नहीं मिलता। इसी के अंदर आपका डायरेक्ट टू पिन का कॉर्ड लगा हुआ है।
और फ्रेंड इसी के अंदर आपका बहुत सारा इनपुट मिल जाता है, जो आपका सबसे पहले आपका हेडफोन मिल जाता है, तो आपका हेडफोन लगाकर डायरेक्ट आपका गाना प्ले कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका लैन पोर्ट मिल जाता है, जो आपका इंटरनेट कॉर्ड डायरेक्ट लगा सकते हैं। और उसी के साइड में आपका दो ठो एच डी एम आई मिल जाता है आपका, जो आपका एट ए टाइम आपका सेट बॉक्स लगा सकते हैं। और आपका एच डी एम आई टू में आपका साउंड आउटपुट जो आपका ए आर सी इनपुट कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका ऑप्टिकल का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका होम थिएटर लगाने के लिए काम आएगा। और उसी के साइड में आपका आर एफ केबल का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका एंटीना का कॉर्ड है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के दूसरे साइड में आपका दो ठो ए बी पिन मिल जाता है, जो आपका एट ए टाइम से दो ठो सेट बॉक्स लगा सकते हैं। और इसी के साइड में आपका यू एस बी दो ठो मिल जाता है, जो आपका एट ए टाइम दो ठो यू एस बी इसी के अंदर इनपुट कर सकते हैं। तो फ्रेंड इतना ही फैसिलिटी इसी टीवी के अंदर मिल जाता है। और इसी के पीछे आपका चार ठो होल मिल जाता है, जो आपका वॉल माउंटिंग करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए इसी का टेबल माउंटिंग कर देते हैं, उसी बाद इसी के अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाता है उसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड फाइनल मेरा टीवी टेबल माउंटिंग हो चुका है। ये इसी का रिमोट है, जो आपका बहुत ही स्लिम रिमोट मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के पीछे आपका बैटरी का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका पीछे के साइड स्लाइड करेंगे तो आपका बैटरी का कवर खुल जाएगा, जिसी के अंदर आपका ट्रिपल ए का दो ठो बैटरी लगा सकते हैं। और फ्रेंड इसी रिमोट के अंदर सबसे पहले आपका पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, जो आपका पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका लाइट इंडिकेटर मिल जाता है। और उसी के साइड में आपका माइक मिल जाता है, जो आपका वॉइस कमांड करने के लिए यूज कर सकते हैं। और इसी नीचे आपका प्लस माइनस का बटन मिल जाता है, जो आपका साउंड वॉल्यूम कमा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। और इसी के बीच में आपका मेनू का बटन मिल जाता है, जो आपका picture mode sound mode change कर सकते हैं। और इसी नीचे आपका एरो कीबोर्ड मिल जाता है, जो आपका इंटरनेट यूजिंग के टाइम काम आएगा। और इसी नीचे आपका बैक का बटन मिल जाता है, जो आपका कुछ एप्लीकेशन खोल रहे हैं तो बैक कर सकते हैं। और इसी के साइड में आपका वॉइस कमांड मिल जाता है। और इसी साइड में आपका होम का बटन मिल जाता है, जो आपका सारे एप्लीकेशन इसी होम के बटन के थ्रू से शो करेगा। और इसी नीचे आपका बहुत सारा हॉटकी मिल जाता है, जो आपका एक ही बटन के थ्रू से डायरेक्ट एप्लीकेशन खोल सकते हैं, ऐप स्टोर खोल सकते हैं। तो फ्रेंड इतना ही फैसिलिटी इसी रिमोट के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए टीवी को ऑन कर देते हैं, उसी बाद इसी के अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाता है उसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। और फ्रेंड ये आपका फुल्ली एंड्रॉयड टीवी नहीं है, जो आपका सेमी एंड्रॉयड टीवी है, इसी के अंदर आपका फुल्ली एंड्रॉयड का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जो आपका प्ले स्टोर इसी के अंदर नहीं है। लेकिन आपका एंड्रॉयड का ओपन सोर्स वाला प्लेटफॉर्म है, इसी के अंदर आपका क्लाउड बेस्ड मेमोरी मिल जाता है, जो आपका क्लाउड बेस्ड आपका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। जो आपका इनबिल्ट स्टोरेज इसी के अंदर मिल जाता है, लेकिन आपका क्लाउड बेस्ड एप्लीकेशन इसी के अंदर सपोर्ट करता है। और फ्रेंड इसी के ऊपर के साइड आपका सेटिंग मिल जाता है, उसी के अंदर आपका इंटरनेट कनेक्शन सेटिंग कर सकते हैं। और आपका वाईफाई है तो वाईफाई लगा सकते हैं, नहीं तो आपका लैन कनेक्शन है तो आपका लैन कनेक्शन लगा सकते हैं। तो आपका दोनों का ऑप्शन इसी के अंदर अवेलेबल मिल जाता है। और फ्रेंड फाइनली मेरा सारे सेटिंग हो चुका है। देखिए सारे एप्लीकेशन टीवी के अंदर चला आया है। इसी के अंदर आपका इनपुट भी चेंज कर सकते हैं, जो आपका एच डी एम आई भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं।
और इसी के होम स्क्रीन में आपका बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। इसी के अंदर आपका ब्लूटूथ का भी ऑप्शन अवेलेबल मिल जाता है। तो आपका ब्लूटूथ के थ्रू से आपका घर में होम थिएटर है तो आपका होम थिएटर भी कनेक्शन कर सकते हैं। और आपका वॉइस कमांड रिमोट भी इसी के अंदर यूज कर सकते हैं, जो आपका वॉइस कमांड का रिमोट। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड करेंगे तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, वहीं से डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है, जो आपका three point four G B का अभी फ्री है, वन जी बी का रैम इसी के अंदर अवेलेबल मिल जाता है। और फ्रेंड आपका Android nine point zero basis update मिल जाता है, क्योंकि आपका नॉर्मल टीवी है, जो आपका फुली एंड्रॉयड टीवी इसी के अंदर नहीं है। और फ्रेंड आपका कुछ एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा है तो इसी के अंदर आपका फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। जो आपका फैक्ट्री रीसेट यूज करेंगे, जो आपका पहले जैसे आपका नया हो जाएगा टीवी। तो फ्रेंड चलिए इसी के अंदर यूट्यूब ओपन करके कितना बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर मिल जाता है वो भी देख लेंगे। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, कैसे आपका यूट्यूब खोलेंगे, कैसे यूट्यूब डाउनलोड करेंगे, सब उसी वीडियो के अंदर आपको मैं बता दूंगा। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी टीवी का सारे इन्फॉर्मेशन वीडियो इसी चैनल पे डालेंगे। तो फ्रेंड मैं अभी यूट्यूब चला रहा हूँ, इसी के अंदर पिक्चर क्लैरिटी देख सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम 1080 पिक्सल तक वीडियो कंटेंट प्ले कर सकते हैं, क्योंकि आपका फुल एच डी टीवी है। और फ्रेंड आपका 32 इंच में भी आपका सेम प्रोसेस रहता है, जो आपका सेम प्रोसेस में वो आपका 1080 पिक्सल तक देख सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका वॉइस कमांड कैसे सेटिंग करेंगे, मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जिसी के अंदर आपका देख सकते हैं कैसे वॉइस कमांड सेटिंग करेंगे। और फ्रेंड ये टीवी आप परचेस करना चाहते हैं तो इसी का एम आर पी है सिक्सटी सिक्स नाइन हंड्रेड, तो आप बाहर से परचेस करेंगे तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी वन थाउजेंड के अंदर आपको मिल जाएगा, जो आपका बहुत ही बजट के रेंज में आपका 43 इंच का एंड्रॉयड टीवी मिल जाएगा। तो फ्रेंड इतना था वीडियो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। Thank you.